साथियों, आज भारत के पास नकेवल दुनिया के नौले सेंटर बनने का, बलकि स्कील केपिटल बनने का सामर्त भी है। आज भारत के पास सक्षम युवाओं के बड़ी तादाद है। हमारे युवाओं के पास स्कील भी है, बैल्यू भी है और काम करने के लिए जरूरी जज़बा और इमानदारी भी है। भारत की ये स्कील केपिटल दुनिया के विकास का एंजिन बन सकती है। भारत में उपस्तित युवाओं के साथ ही भारत की प्रात्विक्ता वो प्रवासी युवाँ भी है, जो भारत से जुड़े हैं। हमारे नेक्ट जनरेशन युवा जो विदेश पे जन में हैं, वही पले बड़े हैं। हम उन्हें भी अपने भारत को जानने समझने के लिए कई आउसर दे रहे हैं। नेक जनरेशन प्रवासी वाओं में भी भारत को लेकर उत्सा बढ़ता चला जा रहा है। वो अपने माता पिता के देश के बारे में जानना चाहते हैं, अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं। यह हम सब की जिम्मेदारी हैं कि हम युवाओं को नवक्यवल देश के बारे में गहराई से बताएं, बलकि उन्हें भारत दिखाएं भी। पारमपारिक बोथ और आधुनिक नजर के साथ ये युवाँ फ्यूचर वर्ल को भारत के मारे में कहीं ज्यादा प्रभावी डंग से बता पाएंगे. जितनी युवाँ में जिग्यासा बढ़ेगी, उतना ही भारत से जुड़ा परियटन बढ़ेगा, भारत से जुड़ी रिसर्च बढ़ेगी, भारत का गवरो बढ़ेगा. ये युवाँ भारत के विभिन परवों के दोरां, प्रसित्य मेलों के दोरां आ सकते हैं, या फिर बुद्ध सर्कीर, रामा और सर्कीर का लाप उठा सकते हैं, वो आजादी के अमरत महोसों के तहत होरे कारकमों में भी जुड़ सकते हैं.